Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
भगोड़े विजय माल्या से संसद भवन में मुलाकात को लेकर आरोपों में घिरे वित्त मंत्री अरुण जेटली के बचाव में bjp की तरफ से दावा किया जा रहा है कि 1 मार्च 2016 को अरुण जेटली संसद भवन के सेंट्रल हॉल में गए ही नहीं थे। bjp के सूत्र बता रहे हैं कि 1 मार्च 2016 के दिन अरुण जेटली सुबह करीब 10:30 बजे संसद पहुंचे। यहां वो प्रधानमंत्री मोदी के साथ होने वाली बैठक में शामिल होने के लिए आए थे। इसके बाद वो 1 घंटे तक चले शून्यकाल में शामिल होने के लिए 11 बजे राज्यसभा पहुंचे। हंगामे के कारण राज्यसभा की कार्रवाई स्थगित कर दी गई, जिसके बाद विज्ञान भवन वो चले गए। सूत्रों के मुताबिक अरुण जेटली उस दिन सेंट्रल हॉल गए ही नहीं थे, जबकि congress नेता पीएल पुनिया ने दावा किया था कि उन्होंने अरुण जेटली को सेंट्रल हॉल में विजय माल्या से बात करते हुए देखा था।
बिहार में बेगूसराय के गांव में पानी घुसने के बाद कुछ लोग नाव पर सवार होकर वहां से जाने लगे। बाढ़ के पानी के साथ बढ़ती मुसीबतों को देखते हुए इन लोगों ने गांव छोड़ने का फैसला किया और सुरक्षित ठिकाने पर पहुंचने के लिए एक नाव का सहारा लिया। भारी बारिश के बाद बेगूसराय के कई इलाकों में गंगा का पानी भर गया, जिससे किसानों की फसल बर्बाद हो गई और कच्चे मकान डूब गए। वहीं कुछ लोग अपने सामान के साथ ऑटो के अंदर और ऊपर बैठकर वहां से जाते दिखाई दिए और उन्होंने बदहाल स्वास्थ्य सेवाओं को भी गांव छोड़ने के लिए जिम्मेदार ठहराया।
स्वास्थ्य केंद्र नाम का है, काम का नहीं है।
लोगों ने प्रशासन पर उनकी अनदेखी का आरोप लगाया, लेकिन बाढ़ से प्रभावित इलाकों में प्रशासन ने जल्द राहत पहुंचाने का भरोसा दिलाया।
लोकल लेवल पे हमारे सारे पदाधिकारी उस पर नजर रखे हुए हैं।
गांव वालों का दावा है कि प्रशासन की अनदेखी की वजह से कई लोग पलायन कर चुके हैं और जल्द हालात नहीं सुधरे तो कई और गांव भी खाली हो जाएंगे।
bjp गोवा में मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर की खराब सेहत की वजह से राज्य में नेतृत्व परिवर्तन कर सकती है। सूत्रों के मुताबिक मनोहर पर्रिकर ने खुद bjp अध्यक्ष अमित शाह को फोन किया है और राज्य के नेतृत्व के लिए दूसरी व्यवस्था करने की अपील की है। पर्रिकर के अनुरोध के बाद bjp की ओर से अब हालात का जायजा लेने के लिए पार्टी महासचिव रामलाल और बीएल संतोष को बतौर केंद्रीय पर्यवेक्षक आज गोवा जाएंगे। दोनों पर्यवेक्षकों की रिपोर्ट के बाद ही केंद्रीय नेतृत्व का फैसला होगा।
मध्य प्रदेश के इंदौर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इमाम हुसैन की याद में आयोजित दाऊदी बोहरा समुदाय के एक कार्यक्रम में हिस्सा लिया। वहां की सैफी मस्जिद में जहां हुए इस कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान भी मौजूद रहे। और मस्जिद के अंदर जाते ही दाऊदी बोहरा समुदाय के 53वें धर्मगुरु सैयदना मुफद्दुल सैफुद्दीन ने प्रधानमंत्री की अगवानी की, जहां दोनों एक दूसरे से गले मिले।
जम्मू कश्मीर के कुलगाम से बड़ी खबर आ रही है। कश्मीर के कुलगाम में सुरक्षा बल ने मुठभेड़ में 5 आतंकियों को मार गिराया है। सूत्रों के मुताबिक मुठभेड़ में हिजबुल मुजाहिदीन का कमांडर गुलजार पद्दार भी मारा गया है। यह मुठभेड़ बीती रात से चल रही है और दोनों तरफ से फायरिंग जारी है। आतंकियों से इस मुठभेड़ में 2 जवान घायल हुए हैं।
रिफत हमारे सहयोगी फोन लाइन पर मौजूद है। रिफत, 5 आतंकी मारे गए हैं और सबसे बड़ी बात के हिजबुल मुजाहिदीन का जो कमांडर था गुलजार, वो भी मारा गया। अभी के क्या हालात हैं और कितने आतंकी हो सकते हैं?
देखिए फराह, ऐसी खबर आ रही है कि 5 मिलिटेंट टोटल थे और 5 मिलिटेंट मारे गए। पहले खबर आई थी कि 3 मिलिटेंट मारे गए, लेकिन अभी खबर आ रही है कि 5 मिलिटेंट मारे गए। 5 मिलिटेंटों का ग्रुप जो है एक मकान में छुपा हुआ था। रात के दौरान ही कॉर्डन हुआ, जो है पुलिस और आर्मी को पता चला कि वहां पे मिलिटेंट छुपे हुए हैं। रात के दौरान कॉर्डन हुआ, तकरीबन 1 बजे के करीब फायरिंग हुई और लगातार फायरिंग सुबह 7 बजे तक जारी थी। और अभी जो बताया जा रहा है 5 मिलिटेंट मारे गए। और जिस तरीके से आपने कहा कि एक गुलजार नामी एक मिलिटेंट जो कमांडर बताया जा रहा है, तो उसकी भी उसमें मौत हुई है। तो अभी हालांकि ऑफिशियल कोई पुष्टि इसकी नहीं हुई है, लेकिन 5 मिलिटेंटों की मारे जाने की खबर आ रही है। फराह,
रिफत, ये जो पूरा जो ऑपरेशन चलाया जा रहा है, इसमें किस तरह की और कठिनाइयां आ सकती हैं? अगर इस इलाके के बारे में आप थोड़ी जानकारी दे तो।
देखिए, समझा यही जा रहा है कि ऑपरेशन ऑलमोस्ट खत्म हो गया, क्योंकि 5 मिलिटेंट थे और अगर पांचों मिलिटेंट मारे गए हैं तो फिर ऑपरेशन जो है खत्म हो जाता है। कॉम्बिंग ऑपरेशन चलता है और बॉडीज वगैरह रिकवर करने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। लेकिन ये कुलगाम डिस्ट्रिक्ट का एरिया है और मिलिटेंसी काफ़ी ज़्यादा है साउथ कश्मीर में, और कुलगाम डिस्ट्रिक्ट उसमें से जो है शामिल है। 4 डिस्ट्रिक्ट्स जो साउथ कश्मीर के हैं, चाहे कुलगाम हो, पुलवामा हो, अनंतनाग हो, तो वहाँ पे मिलिटेंट्स की काफ़ी तादाद रही है और आज तक काफ़ी सारे एनकाउंटर्स हुए हैं। और आज एनकाउंटर के फ़ौरन बाद जो है ट्रेन सर्विस भी मुअत्तल कर दी गई है, फिलहाल सस्पेंड कर दी गई है काजीगुंड से लेके बारामूला तक, क्योंकि वहाँ पे खदशा ये रहता है कि लोग निकल जाएंगे, प्रोटेस्ट करेंगे, पथराव करेंगे। तो इस वजह से क्योंकि रात के दौरान ही एनकाउंटर हुआ, अभी सुबह सवेरा है, तो अभी जो है फिलहाल एनकाउंटर बहुत जल्द खत्म हो सकता है। अभी खासतौर से ऑपरेशन बहुत जल्द खत्म हो सकता है, क्योंकि एनकाउंटर जो है ऑलमोस्ट खत्म हो गया।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया रिफत आपका।
जम्मू कश्मीर के उधमपुर में सुरक्षा बल के जवान जंगल में दो संदिग्ध आतंकियों को ढूंढने लगे। वहां रहने वाली एक महिला ने सुरक्षा बल को दो संदिग्ध आतंकियों के छिपे होने की जानकारी दी, जिसके बाद सुरक्षा बल वहां पहुंचे और आतंकियों की तलाश शुरू कर दी। हाथों में हथियार लिए जवानों ने संदिग्ध आतंकियों की तलाश में जंगल के चप्पे चप्पे की तलाशी ली।
उनके पास कोई वेपन वगैरह नहीं था और इसी इन्फॉर्मेशन के चलते फिर वहाँ पे हमने जो है सर्च शुरू की।
सुरक्षा बल के मुताबिक एक महिला ने दावा किया कि सुबह दो संदिग्ध आतंकी उसके घर में घुस आए और खाना बनाकर देने के लिए धमकाया। महिला का दावा है कि कुछ देर बाद दोनों संदिग्ध वहां से चले गए।
उ'नें आखेआ 40 फुलके ते सब्जी चाह् लेइयै उप्पर आई जाना बोह्ड़े दे बूह्टे हेठ, जेकर नेईं आए गोली मारी देनी।
इस घटना की जानकारी मिलने के बाद महिला के घर की भी सुरक्षा बढ़ा दी गई।
उत्तराखंड के उधम सिंह नगर में एक मारपीट का वीडियो सामने आया है। इस वीडियो में कुछ दबंग तमंचे के बल पर एक युवक की पिटाई कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि ये घटना 13 सितंबर की है। वीडियो में साफ दिखाई दे रहा है कि इस युवक को बदमाश लात घूंसों से पीट रहे हैं और बार बार गालियां दे रहे हैं। आरोपी पहले लड़के के बाल पकड़कर उसे पीटते हैं और फिर बेल्ट से मारना शुरू कर देते हैं। इस दौरान लड़का छोड़ देने की गुहार लगाता है, लेकिन उसकी कोई मदद नहीं की जाती। वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है।
सिक्किम के मंगन में भारी बारिश और जमीन खिसकने की घटना के बाद पानी का सैलाब एक पुल को अपने साथ बहा कर ले गया। वहां रविवार से लगातार हो रही बारिश की वजह से कई जिलों में हालात खराब हो गए, जबकि जमीन खिसकने से मंगन में कई इलाकों का संपर्क कट गया। पानी का सैलाब इस कदर फूटा कि कई साल पुराना एक पुल भी उसमें बह गया। ये पुल एक नाले पर खड़ा हुआ था, जिसके नीचे पानी रोकने के लिए कंक्रीट का एक छोटा बांध भी बनाया गया था। पानी का दबाव बढ़ने की वजह से पुल कमजोर हो गया। इसके बाद एक दीवार भी अपनी जगह से खिसककर आगे आ गई और देखते ही देखते पुल का हिस्सा ताश के पत्तों की तरह बिखर कर पानी में समा गया। इसके बाद न पुल के मलबे का पता चला और न ही वहां फंसे लोगों का। मंगन के दूसरे इलाकों में भी पानी का सैलाब सड़कों को अपने साथ बहाकर ले गया। जमीन खिसकने की घटना से मंगन और गंटोक का भी संपर्क कट गया। वहीं मंगन शहर में भी आफत की बारिश से भारी नुकसान का अनुमान लगाया गया। दावा किया गया कि वहां कई आशियाने पहाड़ के हिस्सों के साथ मलबे में मिल गए।
मुंबई में रिलायंस इंडस्ट्रीज के सीएमडी मुकेश अंबानी के आवास एंटीलिया में स्थापित की गई गणपति की प्रतिमा का 1.5 दिन बाद विसर्जन कर दिया गया। इस दौरान अंबानी परिवार के साथ सैकड़ों की संख्या में लोग मौजूद थे, जो गणपति बप्पा के जयकारे लगाते हुए उनकी प्रतिमा के साथ गिरगांव चौपाटी पहुंचे और वहां गणपति का विसर्जन कर दिया। इससे पहले एंटीलिया के बाहर सैकड़ों की संख्या में लोग जुटे, जिनमें अंबानी परिवार के करीबी दोस्त और रिश्तेदार भी थे। गणपति की प्रतिमा को एक गाड़ी में रखा गया था। इस दौरान नीता अंबानी के साथ आकाश अंबानी, अनंत अंबानी, ईशा अंबानी और अंबानी परिवार की होने वाली बहू श्लोका मेहता भी नजर आईं। गाड़ी में अंबानी परिवार डांस करता भी दिखा। डांस के बाद नीता अंबानी ने गणपति की आरती भी की। इसके बाद अनंत अंबानी कुछ लोगों के बीच गए और उनके साथ डांस करने के बाद आगे चलने का इशारा किया, जिसके बाद गणपति की प्रतिमा को लेकर सभी लोग वहां से आगे बढ़ने लगे। इस दौरान पूरा इलाका गणपति के जयकारे से गूंज उठा और जोर जोर से जयकारे लगाते हुए लोग आगे बढ़ने लगे। इस दौरान नीता और ईशा अंबानी गणपति को ले जा रही गाड़ी में ही बैठी थीं, जबकि गाड़ी को घेर कर कई लोग चलते दिखाई दिए। इनमें कई लोगों ने अपने हाथों में झंडे भी ले रखे थे। थोड़ा आगे बढ़ने के बाद अंबानी परिवार गाड़ी से उतर गया और पीछे चलने लगा। गाड़ी के पीछे चलते हुए अंबानी परिवार ने गणपति के जयकारे भी लगाए। इस दौरान अंबानी परिवार की होने वाली बहू श्लोका मेहता भी साथ थी।
इसके बाद गिरगांव चौपाटी में गणपति की प्रतिमा का विसर्जन कर दिया गया।
हरियाणा के झज्जर में एक तेज रफ्तार कार ने वहां से गुजर रहे एक बच्चे को टक्कर मार दी, लेकिन इस